मित्रों, आज हम आपको 20 ऐसे सपने बताएँगे जो सपने धन प्राप्ति की ओर इशारा करता है। तो मित्रों, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब मैं कोई धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मित्रों, जब हम कोई स्वप्न देखते हैं और जब हमारी आंखें खुलती है तो हम स्वप्न फल जानने के लिए बेचैन हो जाते हैं कि मैंने जो सपना देखा है उसका क्या फल होगा, शुभ होगा या अशुभ होगा। तो मित्रों, आज आपको हम 20 सपने ऐसे बताते हैं जिनके आने पर धन प्राप्त होने के आसार रहते हैं। यदि आप सपने में भगवान देखते हैं तो इसका यह अर्थ हुआ कि आपका कोई काम बनने वाला है या फिर आपको जल्द ही धन की प्राप्ति होने वाली है। सपने में किसी कन्या को देखना भी धन प्राप्ति का संकेत है। अगर आप सपने में खुद को कान में बाली पहनते हुए देखते हैं तो इसका मतलब माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर होने वाली है। सपने में दीपक का जलना बहुत ही शुभ माना जाता है और ये धन लाभ की ओर इशारा करता है। सपने में कमल का फूल देखना, इसका अर्थ होता है कि आपको जल्द ही धन की प्राप्ति होने वाली है। सपने में किसी किसान को खेती करते हुए देखना या हरे भरे खेत देखना, इसका मतलब होता है कि आपको कहीं से अचानक धन की प्राप्ति हो सकती है। सपने में गाय का दूध लेते हुए देखना, इसका अर्थ होता है कि आपको आने वाले दिनों में धन की प्राप्ति होगी। सपनों में फलों से लदा वृक्ष देखना धन प्राप्ति का सूचक है। सपने में गाय का दूध या फिर गाय का घी देखना भी जल्द लक्ष्मी प्राप्ति की ओर इशारा करता है। सपने में अगर आप सांप को फन उठाए हुए देखते हैं फिर या उसके पास आप सांप को बिल के पास देखते हैं तो आपको धन मिलने का अवसर प्राप्त होता है। अगर आपको सपने में तोता दिखाई देता है तो इसका यह अर्थ हुआ कि आपको शीघ्र ही धन प्राप्ति होगी। सपने में इंसान का मल देखना भी शुभ माना जाता है। ऐसा सपना आना धन के आने का संकेत देता है।
सपने में मधुमक्खी का छत्ता देखना भी धन प्राप्ति का सूचक है। सपने में आप अपने को कोई पहाड़ पर चढ़ते हुए देखते हैं या कोई ऊंचाई पर चढ़ते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पास पैसा आने वाला है। यदि कोई सपने में नेवला देखता है तो उसे जल्द ही आने वाले समय में हीरे जवाहरात मिल सकते हैं। सपने में तोता देखना भी बहुत शुभ माना गया है। सपने में बड़ा घर या महल देखना भी बेहद शुभ होता है। सपने में गणेश जी का वाहन चूहा को अगर आप देखते हैं तो ये बहुत ही शुभ होता है और धन प्राप्ति की ओर इशारा करता है।